नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। UPPSC APS की भर्ती जल्द ही इसी महीने के सेकेंड वीक में आपको आ जाएगी। अभी देखा जाए तो आपका फर्स्ट वीक जो एक तरह से बोला जाए ये बीत चुका है इस मंथ का, और सेकेंड वीक तक बोला गया है आपके कि ये भर्ती आ जाएगी। तो कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, उसके बाद से कई सारे आपके प्रश्न थे कि सर ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट क्या डिग्री होनी चाहिए, आउटसाइड स्टेट वाले भी भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, क्या क्या लिए इसके लिए एलिजिबिलिटी चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा, और एज क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए उसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा। बाकी जॉब प्रोफाइल कैसी है, ठीक है, वो मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बता रखा है, उससे आप देख सकते हैं। और जो बच्चे इच्छुक हैं कि इस अपर निजी सचिव के भर्ती के लिए तैयारी करना चाहते हैं वो टीम Pariksha Plus से जुड़ सकते हैं। हम इसका पूरा विधिवत कोर्स करा रहे हैं जिसमें आपको पूरा हिंदी का ऐसे, राइटिंग, पत्र लेखन सब कुछ डेली बेसिस पे कराया जा रहा है, आपकी क्लासेस भी कराई जा रही हैं। तो जिन्हें भी क्लास से जुड़ना है वो Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लें या live dot Pariksha plus dot O R G, live dot Pariksha plus dot O R G से आप ओपन करके आप इस बैच को ले सकते हैं। आप कोई भी दिक्कत हो तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, nine four five triple zero six double zero seven और इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी, इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। ये पूरा एपीएस के लिए ही बैच है जिसमें आपको वीडियो क्लासेस, पूरा नोट्स और टेस्ट सीरीज, देख रहे हो ना यार, टेस्ट सीरीज और सेक्शनल टेस्ट, मतलब आपको पूरे हिंदी में निबंध लेखन, पत्र लेखन डेली बेसिस पर कराया जाता है। उसकी कॉपी चेक होती है, टीचर आपको रिव्यू करते हैं, आपकी गलतियों को बताते हैं। तो ये सब कुछ इंक्लूड है मात्र चौदह सौ पचहत्तर रुपया। ये चौदह सौ पचहत्तर आपका जीएसटी के साथ है, तो इतने में ही पूरा एपीएस का कोर्स आपको मिल जाएगा। तो जो भी बच्चे इच्छुक हैं, कोर्स लेना चाहते हैं, वो वेबसाइट और ऐप के थ्रू ले सकते हैं। बाकी कोई दिक्कत इसके बारे में डिटेल कुछ पूछना है तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं कि कौन-कौन से बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, ट्रिपल सी के समकक्ष क्या होना चाहिए। तो सबसे पहली बात तो ये जान लो कि ये भर्ती कब आने वाली है। ये पहले ही नोटिस निकाल दिया गया था आयोग के द्वारा, और आप लोगों को मैं थोड़ा सा दिखा भी दूं, ब्राइटनेस कम है इसका। इसके यहां पर आप देखिए कि इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि तीन सौ पद सितंबर माह के द्वितीय सप्ताह में आ जाएगा, और ये आपका सितंबर चल रहा है और इसी के द्वितीय सप्ताह में आपका ये फॉर्म आ जाएगा। अब फॉर्म आ जाएगा तो उसके लिए आपको क्या क्या करना है, कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं। तो ये एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो एज एलिजिबिलिटी में आपको क्या होना चाहिए, तो यहाँ साफ साफ लिखा है कि आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए, मतलब आप ग्रेजुएट होने चाहिए। ग्रेजुएट में आप किसी भी स्ट्रीम से हो, ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है, या ग्रेजुएट के इक्विवेलेंट आप आपने कोई डिग्री रख रखा है तो वो होना चाहिए। साथ ही साथ आपको क्या आना चाहिए, देखो कुछ बच्चे बोल रहे थे सर क्या मुझे स्टेनो का सर्टिफिकेट चाहिए। स्टेनो का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए आपको, आपको 80 वर्ड यहां पर मिनट, ठीक है, 80 वर्ड पर मिनट का स्टेनो आना चाहिए आपको। क्या आना चाहिए? स्टेनो आना चाहिए। और क्या बोला है, 25 वर्ड पर मिनट का शॉर्ट हैंड आना चाहिए। 25 अच्छा 80 वर्ड और 25 वर्ड पर मिनट क्या है, शॉर्ट हैंड तो ये हो गया स्टेनो। और हिंदी टाइपिंग ये क्या है, 25 वर्ड पर मिनट, ये हिंदी टाइपिंग आनी चाहिए। हिंदी टाइपिंग में मंगल बोला गया है। अब मंगल में इंस्क्रिप्ट देखो, हो सकता है मंगल इंस्क्रिप्ट ले ले, ये ध्यान रखिएगा, तो मंगल इंस्क्रिप्ट ही चलेगा, लेकिन अभी मंगल बोला गया है तो ये ध्यान रखिएगा। तो जिसको ये आता है, जिनको भाई स्टेनो अच्छी आती है, आपके स्टेनो में आप ऑलरेडी 100 120 कर रहे हो तो आपके लिए बहुत बेहतर है। हाँ, जिनको स्टेनो नहीं आती है तो क्या वो स्टेनो तक स्टेनो सीख जाएंगे? देखो बहुत बड़ा डिफिकल्ट टास्क होता है, ऐसा नहीं है। अब डिपेंड करता है आपके सीखने पर, आप कैसे सीखते हो। अगर आपने कुछ समय तक सीखा है, आपकी स्पीड नहीं है तो आप स्पीड बना सकते हो जब तक स्टेनो होगा। अगर आप कुछ भी नहीं जानते हो क ख ग घ, तो समझ लो साल भर तो आपको सीखने में लग जाएगा। फिर आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, ठीक है। लेकिन जिनको आती है वो एकदम कमर कस लें। ये 300 पोस्ट तो यहां हो गया और 277 पोस्ट आपके यूपी ट्रिपल एस सी में आई है पीईटी के थ्रू, वो भी वहां से भी न चुकना। स्टेनो वालों के लिए तो तीन दो पांच सौ सतहत्तर पोस्ट हो गया, आयोग का मिला के और ट्रिपल एस सी का मिला के, अगर लोक सेवा आयोग और ट्रिपल एस सी वाला दोनों मिला लिया जाए तो, ठीक है। अब इसमें क्या चाहिए आपको, ट्रिपल सी चाहिए। साफ साफ बोला है computer in accordance with the course prescribe to certificate course computing triple C by DOEACC society. आपको डोएक सोसाइटी द्वारा ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या आपके पास यहां बोला है ना the course conduct by the board और हाई स्कूल और इंटरमीडिएट एजुकेशन डैश उत्तर प्रदेश और एक course recognise by government as equivalent there to, और कोई भी कोर्स जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जा रहा है उसके इक्विवेलेंट वो भी मान्य होगा ट्रिपल सी के। तो यह ध्यान रखिएगा कि ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट 2018 में उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का एक शासनादेश आया था। वो मैं शासनादेश आपको दिखा दे रहा हूं कि जिनके पास ट्रिपल सी नहीं है तो फॉर्म के लास्ट डेट तक आपका ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना चाहिए।
अभी नहीं है तो हो सकता है इस बार वाला भर के आप पास कर लोगे, इस बार जो देने वाले होगे सितंबर वाला, तो लास्ट डेट तक से पहले आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा। लेकिन जिनके पास प्रोफेशनल डिग्रियाँ हैं कुछ, उनको ट्रिपल सी जरूरत नहीं है। जैसे जो शासनादेश आया था ट्रिपल सी के लिए, वो आप देख लो, यहाँ पर साफ साफ बोला था, ये कब का है? 2018, 5 जुलाई 2018। समकक्षता के संबंध में हो रही व्यवहारिक कठिनाइयों को दृष्टिगत ट्रिपल सी प्रमाण पत्र एवं उसकी समकक्ष आहारता को यह स्पष्ट करने हेतु विचारोपरांत शासना द्वारा, शासन द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि कंप्यूटर में उच्च, उच्च योग्यता, अगर आपको कंप्यूटर में उच्च योग्यता है, यथा कंप्यूटर में diploma, degree, PGDCA, BCA, MCA, graduation अथवा उच्च degree BA, BSc, BTech, MSc, MSc, MBA में कंप्यूटर एक विषय के रूप में अथवा एक सेमेस्टर कंप्यूटर कोर्स धारित करने वाले अभ्यर्थियों को प्रश्नगत पदों पर चयन हेतु आहार्य माना जाएगा। मतलब कि अगर आपने बीटेक, पीजीडीसीए, डीसीए, एडीसीए किया है या आपने अपने ग्रेजुएशन में एक सेमेस्टर तक कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है तो आप ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट माने जाओगे किसी भी एग्जाम में जहाँ ट्रिपल सी का इक्विवेलेंट लिखा रहेगा। तो जो बीटेक बीसीए वाले हैं निश्चिंत रहें, आप एलिजिबल हो। एमबीए एमसीए वालों ने अगर आपने चाहे कोई भी, कोई भी ग्रेजुएशन स्ट्रीम जिसमें आपने एक सेमेस्टर में चाहे एक साल में आपने कंप्यूटर पढ़ा है तो आप ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट माने जाओगे, ये शासनादेश है, ठीक है, यही बोला गया है। तो ये आपको समझ में आ गया कि कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, ग्रेजुएट होना चाहिए। हाँ, एज कितनी होनी चाहिए? एज आपके कितने? एज 21 से लेकर 40 साल तक, 21 से लेकर 40 साल वाले ये इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, टाइपिंग और स्टेनो आ रही है तो आप अप्लाई कर सकते हो, और ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है तो बस, इसके अलावा और कोई आहारता सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशन नहीं मांगा गया है। एग्जाम का टर्म क्या होगा इसमें? तो पहला देखो, पहले एग्जाम क्या होगा आपका, पहले आपका रिटेन एग्जाम होगा, ये ध्यान रखिएगा। रिटेन एग्जाम के बाद आपका स्किल टेस्ट होता है। स्किल टेस्ट में आपका टाइपिंग होता है, ठीक है, पहले स्टेनो होता है फिर टाइपिंग होता है, स्टेनो और टाइपिंग होगा। फिर इसके बाद एक कंप्यूटर पर कंप्यूटर का प्रैक्टिकल टेस्ट होता है, हाँ प्रैक्टिकल टेस्ट। ये तीन टर्म होते हैं आपका, ये, ये और ये, तीन एग्जाम आपके होते हैं। ये तीन एग्जाम आप क्वालिफाई कर जाते हो तो आपको अपर निजी सचिव पद मिल जाएगा, ठीक है। और ऐसा नहीं इस एग्जाम के बाद कुछ दिन बाद ये होगा, फिर कुछ दिन बाद ये होता है, ये एक एक टाइम के बाद, एक एक डेढ़ डेढ़ महीने के बाद ऑलमोस्ट करा लिए जाएँगे, ये ध्यान रखिएगा। हाँ, अब हम बात करते हैं कि फॉर्म फिल करने से पहले, जब आपका फॉर्म फिल करेंगे उससे पहले कुछ चीजें हैं जो जरूरी है, जैसे आप यूपीपीएससी की साइट पर जाके OTR फॉर्म फिल कर दें। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं सर ये OTR क्या होता है, आपके नोटिफिकेशन में भी लिखा है कि OTR में रजिस्ट्रेशन कर लें। तो OTR में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, आप यहां पर जब यूपीपीएससी का आप साइट खोलोगे, ये देखिए, हाँ यूपीपीएससी का साइट जब खोलोगे तो यहां पे आ रहा है OTR, ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या आ रहा है, OTR application one time registration. जब आप इस पर क्लिक करेंगे, है ना, जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका OTR फॉर्म खुल के आएगा। इसको आप पहले भर लें, नहीं तो क्या होता है कई बार ये बिजी चलता है, सर्वर इशू रहता है तो जल्दी भर नहीं पाता। तो सभी लोग OTR फॉर्म भर लें, जो भी यूपीपीएससी से रिलेटेड वैकेंसी आएंगी उनके लिए जरूरी है। तो अभी आने वाला है फॉर्म एपीएस का, तो उससे पहले आप OTR फॉर्म जरूर भर लें। पूरा रजिस्ट्रेशन ये सब कुछ आपको करना है, ठीक है, ये सब आपको रजिस्ट्रेशन में करना है, फॉर्म आपको फिल करना है। यहां पर देख लो, रजिस्टर करना है नाउ, और रजिस्टर नाउ करने के बाद आप पूरा डिटेल जो भी मांगेगा आप एक बार अपना डिटेल भर दोगे तो किसी भी फॉर्म में आपको बार बार अपनी डिटेल भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जो लोग नहीं किए हैं OTR फॉर्म जरूर फिल कर लें। तो जो जो भी आपकी समस्याएं थी, जो जो भी आपके प्रश्न थे, मैंने उसका जवाब दे दिया। इसके अलावा यदि कोई आपका प्रश्न है, कुछ आप हमसे पूछना चाहते हैं कि क्या है और क्या चीज़ें हो सकती हैं, तो ये ध्यान रखिए कि सितंबर में आपका फॉर्म आ रहा है, एक महीना चलेगा अक्टूबर तक, उसके बाद से नवंबर दिसंबर छोड़ के जनवरी में आपके चांसेस हैं, या दिसंबर लास्ट या जनवरी में आपके एग्जाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे। तो जो लोग तैयारी करना चाहते हैं, मैं अभी भी बोलूंगा कि आप Pariksha Plus टीम से जुड़ जाइए, बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी चल रही है। आप Pariksha Plus ऐप से और वेबसाइट के थ्रू कोर्स से जुड़ सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था। बाकी कॉन्टैक्ट नंबर नीचे चल रहे हैं, आप वहां से पूछ सकते हैं। यदि आपको कोई समस्या है तो आप इस वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं, मेरी ये समस्या है, हम कैसे तैयारी करें, जो भी आपके प्रश्न हो आप पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि वीडियो के माध्यम से आपके प्रश्नों का जवाब दिया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।